राहुल गांधी आंधी हैं। पूरे भारत में कन्याकुमारी से कश्मीर तक वो हिंदुस्तान को जोड़ने के लिए निकले हैं और यात्राओं का इतिहास बताकर कांग्रेस पार्टी कह रही है दांडी मार्च तक से उसको जोड़ा है। उन्होंने कहा है कि इससे देश में एक परिवर्तन आएगा, सामाजिक समरसता जो बीजेपी के शासनकाल में खत्म हो रहा है। राहुल गांधी,
आपने आंधी देखी क्या राहुल गांधी की? देख के आई क्या आप? चलिए जाइए देख लीजिए आप। देखिए मैं फिर कह रहा हूं, राहुल गांधी पर कितना मैं बोलूं?
आप बोलते थे सर मैं सीरियसली नहीं लेता, आप लेते हैं कि नहीं लेते हैं?
नहीं, नहीं लेता हूं,
अच्छा, उनकी एक बात सुना देते हैं।
यहां भी बोल रहा हूं। और पहले मुझसे पूछने के पहले आप तीनों बताइए कि do you take him seriously? Does the Congress party take him seriously? जो नेता छोड़ के जा रहे हैं उनके स्टेटमेंट को देखिए, उन्होंने उनके बारे में क्या क्या कहा है। तो देखिए समस्या यह है कि मैंने कहा था ये यात्रा देश जोड़ने की यात्रा नहीं है, परिवार को बचाने की यात्रा है। तो भाई उनको शुभकामना है। तो एक बार नहीं चली तो फिर लॉन्च करो।
उनका परिवार तो वैसे ही बचा हुआ है, कौन कौन उनको चैलेंज करेगा? कौन चैलेंज करेगा उनको? परिवार का तो
हाँ, आपने अच्छा कहा, चालीस पर आने के बावजूद परिवार है। देखिए मेरी फिर बात समझिए, मैं निजी रूप से सोनिया जी हों, प्रियंका जी हों, राहुल जी, उनका निजी मामला है, लेकिन कांग्रेस पार्टी इस देश की एक पॉलिटिकल पार्टी है जिसने पचास साल से अधिक तक राज किया है और जो रोज हमको नए नए भाषण देती है। तो जब आएंगे तो पॉलिटिकल सवाल उठेंगे, किस लिए?
अब राहुल गांधी ने जो सवाल उठाया है हम एक बार सुन लेते हैं और उसके बाद हम उस पर आपसे सवाल पूछेंगे।
नफरत से लोग बढ़ते हैं, देश बढ़ता है और देश कमजोर होता है। बीजेपी और आरएसएस के नेता देश को बांटते हैं और जानबूझकर, जानबूझकर देश में भय पैदा करते हैं।
भय पैदा कर रहे हैं आप।
एक बात आपने सुनाया, अब मैं कहूंगा राहुल जी से कि कुछ नया रिकॉर्ड भी बनना चाहिए ना। आरएसएस एक राष्ट्रवादी संगठन है, मैं भी स्वयंसेवक हूं, मुझे गर्व है इस बात का। क्या देश के लिए काम किया समाज, कोरोना काल में संघ के स्वयंसेवकों ने क्या काम किया है, बीजेपी का तो कहीं नहीं थे। खाना खिलाने में, लोगों के आंसू पोंछने में, शव को हटाने में, अस्पताल ले जाने में। लेकिन मैं राहुल जी को एक ही बात कहूंगा कि आपके परदादा जी भी ये संघ के खिलाफ बोलते थे, आपकी दादी जी भी बोलते थे, आपके पिताजी भी बोलते थे, अब आप भी बोल रहे हैं। आप आ गए चालीस पर संघ बढ़ता गया हर क्षेत्र में, बीजेपी कहां से कहां पहुंच गई। तो कभी तो समझना चाहिए ना कि आपका ये रिकॉर्ड जनता नहीं समझ पा रही है। यही तो मैं आपसे आ रहा हूं बार बार कांग्रेस पार्टी का स्वरूप, कांग्रेस पार्टी के विचार, कांग्रेस पार्टी का कथन और कांग्रेस पार्टी की हमारे खिलाफ आलोचना।
नहीं, भय देखिए दूसरा भी है जो विपक्षी दल कहते हैं, और राहुल गांधी भी शायद उसमें उनका आशय जरा सा रहा होगा। नेशनल हेराल्ड केस को लेकर इतनी जांच हुई, इतना छापा, इतना पूछताछ, ये सारी चीजें चलती रही, क्या निकला उसमें से?
चार्जशीट फाइल है। अब आपने सवाल किया थर्ड डिग्री में, तो थोड़ा वकील रविशंकर एक्सप्लेन कर दे। ये कंप्लेंट हुआ था मनमोहन सिंह की सरकार में, गए थे क्वॉश कराने, हाईकोर्ट ने नहीं माना, गए सुप्रीम कोर्ट नहीं माना, इनकम टैक्स की कार्रवाई हुई मनमोहन सिंह की सरकार में शुरू हुई, वो भी हाई कोर्ट हार गए, सुप्रीम कोर्ट हार गए, टैक्स देना पड़ा। मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं, नेशनल हेराल्ड को इतनी संपत्ति हजारों करोड़ की, मात्र 25-30 लाख रुपए लगा कर करके क्या आप 5000 करोड़ की संपत्ति के मालिक हो सकते हैं? शेयर की हेराफेरी कर करके, एक पारिवारिक कंपनी बना करके नेशनल हेराल्ड कंपनी को ले लिया आपने, इसका जवाब तो देना पड़ेगा ना।
नहीं नहीं, पर जांच का कोई नतीजा निकलेगा या फिर समझ लें कि सिर्फ राजनीति जो हुई थी वही राजनीति होती रहेगी, सबको डराते रहो, सब पर छापे डालते रहो, जो रोज सुनने को मिलता है कहीं ना कहीं से देश के उस राज्य से जहां पर भारतीय जनता पार्टी शासन में नहीं है।
बिल्कुल नहीं, नहीं,
उनका एक और आरोप है रवि जी, वो ये कह रहे हैं टू जी स्पेक्ट्रम पे भी जिन लोगों पे आपने सीएजी ने आरोप लगाए, केस हुआ, वो सारे इक्विटल हो गए। साथ ही साथ उनका कहना है कि आप हरियाणा राजस्थान में प्रचार कर रहे थे रॉबर्ट वाड्रा के खिलाफ, अभी तक आठ साल हो गए आपकी सरकार है वहां पर, वहां नहीं हुआ।
आपने बहुत, बहुत, आपने बहुत सवाल किया, मुझे इस बात का जवाब नहीं दीजिए। नवाब मलिक 8 महीने जेल में है कि नहीं? बेल मिला क्या? वो देशमुख साहब 1 साल से जेल में, बेल मिला क्या? संजय राउत जेल में है, बेल मिला क्या? बाबा बेल के लिए जा रहे हैं कि नहीं? हम तो उसमें कहीं नहीं है, क्योंकि केस सही है। राहुल गांधी बेल पर हैं, उनकी माताजी बेल पर हैं। अब आपने बात कही बाकी जो मामले की, तो मैं वही तो आपके बात का जवाब दे रहा हूं कि टू जी की बात हम एक्सप्लेन कर दें। टू जी के केस का निर्णय एक जज ने किया, और ये बात मैं बहुत ईमानदारी से बोल रहा हूं, कानून के छात्र के रूप में जजमेंट पढ़ा है। That is not only a wrong judgment, that is a dishonest judgment. उसमें ईमानदारी नहीं है। अपील में है, हाई कोर्ट ने डेट तय किया, वो लोग भाग रहे हैं जल्दी सुनवाई से, हम वहां सुनवाई कराएंगे और निश्चित कन्विक्शन होगा। लेकिन आपने जो बात कही ना, रॉबर्ट वाड्रा का भी केस चल रहा है, लेकिन हम एक बात अजीब बात है, हम कार्रवाई ना करें तो हिमांशु जी को परेशानी है, कार्रवाई करें तो ये कहेंगे आप किसी के पीछे पड़े हुए हैं, ऐसे तो नहीं चलेगा ना।
लेकिन कार्रवाई करते हैं तो लोग आपके साथ आ जाते हैं, भावना गवली, शिंदे ग्रुप, हेमंता विश्व शर्मा, शुभेंदु अधिकारी,
और फिर सब धुल जाते हैं।
अच्छा ठीक है,
बीजेपी की वॉशिंग मशीन है,
मुकुल रॉय, वो आपके साथ आ जाते हैं तो ठीक हो जाता है।
शुभेंदु,
बीजेपी की वॉशिंग मशीन में सब धुल जाते हैं।
नहीं, आप, आपके साथ आए तो सब कुछ ठीक है, फिर उनकी जांच स्लो पड़ जाती है।
शुभेंदु अधिकारी, शुभेंदु अधिकारी का तो कल सुन लिया ना कि उनको फंसाने के लिए दबाव पड़ रहा है शारदा कांड के एक्यूज के ऊपर, उसको छोड़ दीजिए। देखिए, ऐसा कुछ नहीं है, कोई ऐसा भी है, हमारे जब प्रधानमंत्री कहते हैं कि परिवारवाद और भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई होगी तो ईमानदारी से लड़ाई होगी। और आज मैं हिमांशु गर्व से कहता हूँ कि भारत सरकार के दफ्तर में बिचौलियों को आना बंद है, तो बंद है। निर्णय ईमानदारी से होते हैं, चाहे आर्म परचेज के हों चाहे राफेल के हों। अगर मोदी जी ने कहा कि चाइना का खिलौना नहीं आएगा, गिफ्ट नहीं आएगा, तो आज चाइना से आने वाले लक्ष्मी गणेश खत्म हो गए, आप भी देख रहे हैं। और देश में अगर कहा कि हम देश में गरीबों का सम्मान करेंगे, तो जैसे गरीबों को पद्मश्री और पद्मा अवार्ड मिल रहा है, जो खेत में काम करते हैं गरीबों के लिए काम, ये भी आप देख रहे हैं। तो वो हमारा काम चलता रहेगा और जो भ्रष्टा है उनके खिलाफ कार्रवाई भी होती रहेगी।
तेईस अप्रैल 2022 गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि हम देश में यूनिफॉर्म सिविल कोड, सामान्य आचार संहिता लाना चाह रहे हैं। उत्तराखंड से पायलट प्रोजेक्ट की शुरुआत हो रही है, कब लाइएगा?
ऐसा है, स्टेट्स को इस बात की छूट है भारत के संविधान में कंकरेंट लिस्ट होने के कारण, तो वहाँ वो कार्रवाई कर रहे हैं, बाकी लोग भी कर रहे हैं। लेकिन यूनिफार्म सिविल कोड देश की अपेक्षा है ना, इतना सुप्रीम कोर्ट ने कहा है ना। और देखिए, अभी आप लोगों ने बहुत सवाल किया, तीन तलाक हटा ना, 370 हटा ना, राम मंदिर कानून से बन रहा है ना, एक वैकल्पिक मस्जिद को भी कोर्ट ने कहा वो भी बन रहा है। केदारनाथ का पुनरुत्थान हुआ कि नहीं हुआ, बाबा विश्वनाथ का पुनरुत्थान हुआ कि नहीं हुआ, विंध्यवासिनी माँ का हो रहा है कि नहीं हो रहा है? होगा, कसकर होगा और बड़े बुलंदी और विश्वास के साथ होगा। मैं आपको बहुत साफ साफ कहना चाहता हूँ। लेकिन यूनिफार्म सिविल कोड भी उसी बात की अपेक्षा है जिसको संविधान के निर्माताओं ने कहा था। और आज भी देखिए, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ, क्योंकि आपने पूछा है तो मैं भी एक बहस को प्रवोक करना चाहता हूँ। जब, और ये मैं किसी अनादर से नहीं कह रहा हूँ, इसको अंधा नहीं लिया जाए। एक मुस्लिम समाज से कोई व्यक्ति जो चोरी करता है तो कहता है कि मेरा हाथ काट दो, जो शरिया में कहा गया, तो कहता है नहीं, आईपीसी में हमको कहो। जो शरिया में बाकी के लिए सब दंड दिया गया है वो कहते हैं क्या मर्डर हो या महिला के साथ बलात्कार हो, नहीं ना कहते हैं। आप कई देशों में उसका आप दिखाते हैं टीवी पर। तो मेरा खाली कहना यह है कि भारत ऐसे भी कई मामलों में ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी है, आपके पेनल कोड है, सीपीसी है, भारत का संविधान। आज आप सब कहते हैं कि भारत का संविधान हमारा धर्मशास्त्र है, कहते हैं ना, तो आर्टिकल 44 तो उसी में है ना कि the country shall endeavour to have a common civil code, uniform civil code. तो देखिए, ये तो नहीं चलेगा ना जना, ये चित भी मेरी पट भी मेरी। जब संविधान की मदद लेनी है तो आ जाएँगे आर्टिकल 29 30 पर। लेकिन जब 44 की बात हम कहेंगे तो कहा ये क्यों कहते हो भाई?
हम तो पूछ रहे थे सर लाइएगा कब?
लाएँगे ना, प्रक्रिया चल रही है, चलने दीजिए उसको आप।
नहीं, ये ये बताइए कि संभव है क्या? जैसे 370 हम सोचते थे संभव नहीं है, अचानक एक दिन कहा गया 370 गया। क्या यूनिफार्म सिविल कोड संभव है?
अगर मेरा उसका जवाब बहुत स्पष्ट है, अगर संभव नहीं होता तो संविधान में आता क्यों? जो संविधान को बनाने वाले थे।
बहुत पेचीदगियाँ हैं ना रविशंकर जी।
नहीं, और, और नहीं तो पेचीदगियों को ही तो निराकरण के लाना है ना। और देखिए मैं आपसे फिर कहूँगा, जिस तरह से स्वर आ रहे हैं मुस्लिम समाज से भी, और मुस्लिम समाज की बेटियों से स्वर आ रहे हैं, हा? और आज मैं श्वेता बताऊँ कि जब मैं बिल पारित होने के बाद कुछ महिलाएँ मुझसे मिलने आई थी, मुझे लग गया उसने एक दो अपनी बात कर रही थी, कहा रवि जी हमारा पंद्रह अगस्त भी आज है और हमारी ईदी भी आज है। वो उनकी आँखों में आँसू आ गए। तो हम समझते हैं, तो थोड़ा देश पर विश्वास करिए और हमारे कमिटमेंट पर विश्वास करिए।
सर, पॉलिटिकल पार्टीज आपकी सबसे बड़ी है विश्व की। अभी कुछ ही दिन पहले आपकी नई संसदीय बोर्ड का गठन हुआ, जबकि जेपी नड्डा का टर्म बिल्कुल खत्म पर है। अब पहला चुनाव समिति बनती है, उसमें ऐसा क्यों होता है कई जो परंपराएँ हैं पार्टी की वो तोड़ दी जाती हैं। येदियुरप्पा उनासी साल के हैं, उनको जगह दी जाती है। सत्यनारायण जटिया छिहत्तर साल के हैं, उनको जगह दी जाती है। क्या येदियुरप्पा के बिना आप कर्नाटक का चुनाव नहीं जीत सकते? इसीलिए जिस तरीके के वो बागी तेवर दिखा रहे थे, उसलिए आपको येदियुरप्पा को एकोमोडेट करना पड़ा।
मुझे इसका जवाब दूसरा है, अगर हमारी पार्टी वरिष्ठों का भी सम्मान करती है और नौजवानों को भी जगह देती है, दिक्कत क्या हो रही है भाई आपको?
लेकिन पार्टी ने तो कहा है ना, पिचहत्तर साल से ऊपर किसी को पार्टी के अंदर पद नहीं मिलेगा, सरकार के अंदर मंत्री पद नहीं मिलेगा।
अच्छा, पचहत्तर के ऊपर, लेकिन गाइडेंस लेने में पार्लियामेंट में दिक्कत क्या है भाई? ये ये आपकी नहीं, ये ये आपकी सोच ठीक नहीं, ये ये मैं आपकी सोच ठीक नहीं मानता हूँ।
मार्गदर्शक मंडल है ना।
येदियुरप्पा जी ने पार्टी के विस्तार में कर्नाटक में बहुत काम किया है और आप उनको कब से जानते हैं जिनके नाम मध्य प्रदेश के जो हमारे हैं नेता,
मैं उन्नीस सौ इक्यानवे से जानता हूं, जब से वो सांसद, जब मैं पढ़ा करता था।
जानते हैं ना, जो आप पढ़ा करते थे, उसने मध्य प्रदेश में पार्टी को रग रग कण कण खड़ा करने में जटिया जी ने काम किया, मैं जानता हूँ।
मैंने कहा पिचहत्तर साल से ऊपर वाला।
अब ठीक है, ये आपकी सोच है, वो पार्लियामेंट्री बोर्ड जो एक निर्णायक बॉडी है, इसका मतलब ये नहीं कि उनको हम मंत्री बना रहे हैं, मुख्यमंत्री बना रहे हैं, लेकिन हमारी पार्टी पुरानों का भी सलाह लेती है, निर्देश लेती है और नए को भी स्थान देती है। और हमारी पार्टी में है कि सुधा यादव ऐसी हमारी जो महिला नेत्री है जिसका पति एक बलिदानी है, उसको भी सम्मान दिया है, तो समस्या क्या है आपकी?
तो नितिन गडकरी और शिवराज सिंह चौहान को क्यों बाहर कर दिया आपने?
देखिए ऐसा है, ये तो बदलाव होता रहता है ना, इसमें कौन सी बड़ी बात है, इसमें कौन सी बड़ी बात है?
बदलाव होता है, लेकिन जो लोग पार्टी के बाहर से आए हैं, सोनेलाल, सर्वानंद सोनोवाल, इकबाल सिंह लालपुरा, उनको जगह मिलती है। Ravi Shankar Prasad, या योगी आदित्यनाथ, इनको जगह क्यों नहीं मिलती है?
अच्छा पर
बाहर वालों की बहुत चल रही है, जो आता है उसका माला से स्वागत होता है और जो पहले से बैठे हैं।
बाहर वालों की बहुत चल रही है, आपने कहा ना। नहीं नहीं, सोलह मुख्यमंत्री का है आपने, सोलह में से अगर आप मुख्यमंत्री देखेंगे तो बाहर के कितने, मैं गिनवा दूं आपको, हेमंता विश्व शर्मा से लेके बोमई।
जब पहले पहले, पहले जरा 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 मेरी तुलना इसमें आप न करेंगे तो बड़ी कृपा होगी। देखिए, मैं कह रहा हूं कि आज हमें नॉर्थ ईस्ट में जाना है कि नहीं जाना है। आपका सोचने का तरीका ये है, आज सोनोवाल और हेमंत के कारण पार्टी के विस्तार में बहुत मदद मिली है और सोनोवाल एक आदिवासी समाज से भी आते हैं, आपको पता है कि नहीं पता है? पता है ना आपको? तो आज अगर ये स्थान दिया, अगर नॉर्थ ईस्ट को पूरा सम्मान दे रहे हैं, तो ये सोच सोच का सवाल है। और फिर जान लीजिए, नरेंद्र मोदी जी की अगुवाई में भाजपा का विस्तार चौमुखी हो रहा है।
आखिरी चरण,
पिछड़े, अति पिछड़े, वंचित, आदिवासी, तो वो अगर नया चेहरा वहां भी रिफ्लेक्ट होता है तो उससे हिमांशु जी को परेशान नहीं होना चाहिए।
नहीं, मुझे नहीं हो रहा है, लेकिन कोई मुख्यमंत्री आप हटा दें, शिवराज सिंह चौहान को मुख्यमंत्री के तौर पे लाए थे, जब नरेंद्र मोदी आए थे पार्लियामेंट्री बोर्ड में, वो भी मुख्यमंत्री के तौर पर आए थे।
आखिरी चरण में आते हैं,
आप, आपने, आपने बहुत, अब नहीं, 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 अब, अब, अब किसी का नाम लेने की जरूरत नहीं।
मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री से रिप्लेस कर देते ना, योगी आदित्यनाथ बहुत दिनों से लंबी वेटिंग में है।
योगी जी हमारे बड़े वरिष्ठ नेता हैं और बहुत ही लोकप्रिय नेता हैं। अब उनको आप इस, इस क्षमा करिए, सस्ती बहस में मत घसीटिए। I be grateful. हाँ, हाँ, हाँ।
आखिरी चरण 2024, मोदी जी के सामने कौन होगा? अरविंद केजरीवाल दम भर रहे हैं अपने मोहल्ला स्कूल्स क्लिनिक्स का, आप उन पे शराब घोटाले में, कभी स्टैम्प घोटाले में रेड की बात कर रहे हैं। इधर नीतीश कुमार यहाँ पर आए हुए हैं, वो चुनौती दे रहे हैं कि वो विपक्ष को एकजुट करेंगे। ममता बनर्जी भी हैं। क्या आपको लगता है ये क्षेत्रीय नेता एक बड़ी चुनौती नहीं दे पाएंगे? और अगर, अगर मंडल पॉलिटिक्स की वजह से बिहार से आपके हाथों से सीटें निकलती हैं, आपके पास कौन है अब जो एनडीए का साथी बनेगा और वो सीटें देगा? अपने दम पर बीजेपी को बहुमत लाना ही होगा। अगर इन सब ने डेंट मारा तो मुश्किल है।
अंजना जी, ये सवाल चौदह में मुझसे पूछती थी, हम आपसे गपशप करते थे ना, और ये सवाल हमसे उन्नीस में तो मेरी कंस्टिट्यूंसी में आके पूछती थी जब मैं इलेक्शन खुद लड़ रहा था। तो आपका ये सवाल नया नहीं है और मैंने जो, जो जवाब उस समय दिया था वही रिपीट करता हूं। देश की जनता मोदी जी को निर्णायक बहुमत देगी। अब जहां तक आपने विकल्प का सवाल किया, देखिए अंजना जी, ये देश की सोच, देश स्टेबिलिटी चाहता है, स्थायित्व चाहता है, देश विकास चाहता है कि आज देश में हमारे स्टार्टअप दुनिया में क्या झंडा लगाए हुए हैं। आज मोदी जी की अगुवाई में इंग्लैंड को पीछे छोड़कर भारत दुनिया की पांचवी बड़ी इकॉनमी बन गई। क्या समझते हैं देश देखता नहीं है इसको? देश देखता है और इसी रास्ते पर चलना आता है। अब बाकी केजरीवाल जी तो चौदह में लड़ चुके थे मोदी जी के खिलाफ, काशी से याद होगा आपको, मैंने वहां भी आपका कमेंट देखा था कैंपेन में। अब नीतीश बाबू भी खड़े हो गए, लाइन लंबी है, लेकिन ये लाइन लंबी होती रहे, पहले आपस में एक होंगे कि नहीं होंगे, ये बड़ा सवाल है।
रविशंकर जी, आखिरी सवाल। अ, 2019 और 2014 से एक बात जो सबसे ज्यादा अलग है 2024 में, वो ये कि विपक्ष का कुनबा बढ़ रहा है। आपके जो तीन सबसे विश्वस्त साथी हैं इस बार नहीं है। अकाली दल पंजाब से आपसे अलग हट चुका है, जेडीयू बिहार में आपके साथ नहीं है, और शिवसेना का एक धड़ा आपके साथ है, नहीं दिक्कत होगी,
और दस साल की एंटी इनकम्बेंसी जोड़ लीजिए।
जवाब बहुत सीधा है अंजना जी। न हमने शिवसेना को छोड़ा, वो खुद टूटी, उसके लोग हिंदुत्व से नहीं, नहीं परे जाकर के बड़ा धड़ा हमारे साथ है, आप देख लीजिएगा।
पर साथ नहीं,
अकाली हमसे खुद चले गए, कहे कि भाई हमको आपसे कोई लड़ाई नहीं है, चालीस साल से दोस्ती है, हमें पंजाब की पॉलिटिक्स की मजबूरी है। नीतीश बाबू खुद चले गए।
पर साथ नहीं।
ठीक कहा हम तो आप ये कहा हमने छोड़ा, ये फैक्चुअली आपको मैं करेक्ट कर दूं, लेकिन फिर कहूंगा ऐसे लोग तो मैदान में बहुत आए,
स्थिति ऐसी बनती है कि छोड़ना पड़ता है।
ऐसे लोग बिहार में बहुत आए। अब ऐसा है, इन चीजों को आप जानते हैं, स्थिति कोई नहीं गड़बड़ है, पार्टी भाजपा पूरा सम्मान देती है, लेकिन कोई दिन में सपना देखे हिमांशु तो हम क्या कर सकते हैं, उस पर कोई न कोई पाबंदी है न कोई छूट है, लेकिन 24 में क्या होगा देश का मनस तय कर चुका है।